Explanation start करने से पहले मैं आपको बताती चलूं कि इस मूवी के फर्स्ट टू पार्ट्स की एक्सप्लेनेशन हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। इस मूवी को अच्छे से समझने के लिए आप उसे जरूर सुनिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मूवी का स्टार्ट स्टेसी से होता है जो लास्ट टू पार्ट्स के बारे में बता रही होती है कि कैसे उसने और मार्गरेट ने हम शक्ल होने की वजह से स्विच किया और उसकी शादी प्रिंस एडवर्ड से हो गई, जबकि मार्गरेट की उसके बेस्ट फ्रेंड केविन से। फिर पार्ट टू में उन्हें एक और ट्विन मिली जिसने मार्गरेट का थ्रोन चोरी करने की कोशिश की पर ऐसा कर ना सकी। अब इस पार्ट में स्टेसी और मार्गरेट मिलके बहुत ही बड़े क्रिसमस फेस्टिवल की तैयारी कर रही हैं, जिसमें बहुत बड़े बड़े लोग आ रहे हैं। ये दोनों और इनके हस्बैंड्स इसी फेस्टिवल की तैयारियों में बिजी हैं। क्रिसमस ट्री पे लगने के लिए इन्होंने एक स्पेशल स्टार मंगवाया है जो इन्होंने रखा तो बहुत सिक्योरिटी में था, पर फिर भी कोई उसे चोरी करके ले जाता है। पुलिस इन्हें बताती है कि जिसने भी चोरी की है वो फुल तैयारी के साथ आया था और उसने कोई भी सबूत नहीं छोड़ा। अब ये परेशान होते हैं कि क्या होगा, क्योंकि अगर वो स्टार ना मिला तो मार्गरेट के क्राउन को खतरा हो सकता है। पुलिस के लिए इस केस को सॉल्व करना मुश्किल था, इसलिए मार्गरेट और स्टेसी खुद ही कुछ करने का सोचने लगती हैं। उन्हें आइडिया आता है कि उन्हें किसी ऐसे इंसान की जरूरत है जो क्रिमिनल्स की तरह सोच सके, जो कि और कोई नहीं फियोना है, जिसने लास्ट पार्ट में मार्गरेट का क्राउन लेने की कोशिश की थी। मार्गरेट ने उसे जेल भेजने के बजाय कम्युनिटी सर्विस के लिए भेज दिया। किसी को भी कुछ और समझ नहीं आ रहा था, इसलिए उन्होंने फियोना से हेल्प लेने का फैसला कर लिया। सीन्स फियोना पे शिफ्ट होते हैं जो अपने उसी स्टाइल में कम्युनिटी सर्विस सेंटर में है। उसने अपने अंदर कुछ नहीं बदला। मार्गरेट क्रिसमस की छुट्टियों का बहाना करते हुए फियोना को अपने साथ पैलेस ले आती है, लेकिन वो अकेली नहीं आती। अपनी टीम रेजी और मिंडी को भी जेल से निकलवाती अपने साथ लेके आती है। किसी को भी उनका वहाँ होना पसंद नहीं था, पर फिर भी अपनी इज्जत बचाने की खातिर वो सब उन्हें बर्दाश्त कर रहे थे। अगले दिन फियोना इन्हें बताती है कि वो एक ऐसे बंदे को जानती है जो इनकी स्टार ढूंढने में हेल्प कर सकता है, पर उसे खुद उस इंसान से मिलने जाना होगा। इस डर से कि फियोना भाग न जाए, मार्गरेट उसे सिक्योरिटी के साथ भेज देती है। फियोना के उस लड़के के पास पहुंचने पर हमें पता चलता है कि वो उसका एक्स बॉयफ्रेंड पीटर है, जो आज भी फियोना को प्यार करता है और उसके लिए कुछ भी करने को तैयार है। पीटर फियोना को मायूस नहीं करता है। उसने फियोना के आने से पहले ही अच्छे से research कर रखी थी और जहाँ तक पुलिस भी नहीं पहुँच पाई थी वो वहाँ तक पहुँचते हुए ये जानने में कामयाब हो जाता है कि स्टार आखिर किसने चुराया है। स्टार को चुराने वाला एक बिजनेस टाइकून हंटर है जिसे कीमती चीजें रखने का शौक है और उन्हें पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। जब पीटर और फियोना ये इन्फॉर्मेशन सबको आके देते हैं तो मार्गरेट तो पुलिस के पास जाने की बात करती है, पर फियोना और पीटर उसे रोक देते हैं, ये कहते हुए कि हंटर के बहुत लिंक्स हैं और अगर उसे पता चल गया तो इनके लिए स्टार वापस लेना नामुमकिन हो जाएगा। स्टार को वापस हासिल करने का बस एक ही रास्ता है कि ये लोग उसे वापस चुरा लें। इसके लिए उनके पास एक अच्छा मौका भी है क्योंकि हंटर एक बहुत ही बड़ी पार्टी सैटरडे को करने वाला है, जहां ये लोग किसी भी सर्वेंट वगैरह के कॉस्ट्यूम पहन के घुस सकते हैं, चाहे सिक्योरिटी कितनी भी टाइट हो। पीटर बताता है कि हंटर जिस पार्क में रोज जाता है फियोना भी वहाँ जाएगी क्योंकि एक टाइम पे हंटर उसके लिए पागल था और अगर दोनों अचानक मिल गए तो फियोना उसे अट्रैक्ट करते हुए पार्टी का इनविटेशन ले सकती है। पीटर के प्लान के हिसाब से ये लोग पार्क तो पहुंच जाते हैं और हंटर भी वहाँ आ जाता है, पर तभी फियोना का डॉग अजीब बिहेव करते हुए उसे हंटर से दूर ले जाते बुश में गिरा देता है। फियोना बुरी हालत में घर पहुंचती है, जहां पीटर उसे चेयर अप करते प्लान बी बताता है, जो थोड़ा मुश्किल है पर उसे यकीन है कि फियोना अपनी चार्म से हंटर को अट्रैक्ट कर लेगी। फियोना इस बार सिर्फ पीटर के साथ हंटर के होटल जाती है, जहां वो बड़ी ही आसानी से उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में कामयाब हो जाती है। उसे बड़ी आसानी से बेवकूफ बनाते हुए वो पार्टी का इनविटेशन भी लेती है। ऐसा कहा जा सकता है कि फियोना के लिए तो ये बाएं हाथ का खेल था। उसके पहली बाजी जीत के कार में आने पर पीटर उसे शाबाशी देने के बजाय उसके हंटर से इतने क्लोज होने पर जेलस हुआ बैठा था, जो फियोना फील कर लेती है और इस बात से खुश भी नजर आती है। पर दोनों तो जैसे अपने प्यार दिल में ही रखने की कसम खाए हुए हैं, इसलिए इस टॉपिक को इग्नोर कर देते हैं। फिर फियोना को उसकी मॉम की कॉल आती है। पीटर उसे अपनी मॉम से बात करने को कहता है। तभी फियोना पास्ट में जाके अपनी सैड मेमोरीज सोचने लगती है कि कैसे उसकी मॉम उसे अकेले बोर्डिंग स्कूल छोड़ गई और वहाँ उसका सहारा बस पीटर ही था। इस बात को याद करते आंखों में आंसू लिए वो कॉल कट कर देती है। पैलेस वापस आकर पीटर सबको हंटर के घर की सिक्योरिटी पे लेक्चर देता है, जो कि बहुत ही ज्यादा टाइट है और इन लोगों के पास प्रैक्टिस के लिए बहुत कम टाइम है क्योंकि ये पकड़े नहीं जा सकते। ये तो सीधा सीधा इनकी जान को खतरे में डालने वाली बात है। रेजी और मिंडी फियोना को तंग कर रहे होते हैं क्योंकि सभी उसकी पीटर के साथ केमिस्ट्री को देख सकते हैं। फिर फियोना शर्माते हुए पास सोचने लगती है, जहाँ स्कूल में क्रिसमस के दिनों में बस वो और पीटर ही स्कूल में थे और तब पीटर ने उससे वादा किया था कि वो उसे कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। वो वादा पीटर आज तक निभा रहा है। यही वजह है कि वो इस मिशन पे काम बगैर किसी पेमेंट के कर रहा है। पीटर रेजी और मिंडी की ट्रेनिंग शुरू करता है, पर वो इतने अच्छे से सिक्योरिटी से निकल नहीं पाते। फिर फियोना वहाँ आके बहुत ही स्टाइल से आगे बढ़ती हुई रेस से निकल जाती है। पीटर और वो एक अच्छी टीम होने का सबूत देते हुए बड़े ही आराम से सिक्योरिटी से बच जाते हैं। फिर रात को पीटर फियोना को हेलीकॉप्टर पे डेट के लिए ले जाता है, जबकि केविन अपनी डॉटर ओलिविया को लेने के लिए निकल जाता है। पीटर फियोना को क्रिसमस कार्निवल में ले जाता है, जहां दोनों साथ बहुत टाइम बाद अच्छा टाइम गुजारते हैं। दोनों की आंखों में एक दूसरे के लिए प्यार और एक दूसरे के साथ रहने की तलब नजर आ रही होती है। पीटर रेजी और मिंडी को रोप की मदद से नीचे आने की प्रैक्टिस करवा रहा होता है। उसी दौरान में मार्गरेट स्टार के ओनर से बात करने लगी होती है। मार्गरेट बहुत ही मुश्किलों से उसको विंडो की तरफ देखने से रोकती है, क्योंकि अगर वो उन्हें ये सब करते देख लेता तो मार्गरेट से अजीब अजीब सवाल किए जाते जो वो अफोर्ड नहीं कर सकती थी। इतनी प्रैक्टिस के बाद भी पीटर के साथ कोई भी गैलरी के अंदर जाके स्टार लेने वाला नहीं था। ये बस फियोना के लिए ही इजी था, पर उसे तो हंटर के साथ पार्टी में भी नजर आना है, इसलिए जो इस मूवी में हमेशा से होता है वो मोमेंट आ जाता है। मार्गरेट फियोना की जगह लेने का सोचती है ताकि फियोना पीटर की स्टार लेने में हेल्प कर सके। सबको शुरू में तो लग रहा था कि ये बहुत मुश्किल होगा, पर मार्गरेट की इतनी कमाल एक्टिंग देख के सब चुप हो जाते हैं। अब जबकि इनके पास और कोई रास्ता भी नहीं है, इन्हें ये रिस्क लेना ही पड़ेगा। फियोना मार्गरेट को अपने जैसे बनने की ट्रेनिंग देने लगती है, जबकि बाकी सब प्लान पे काम कर रहे होते हैं। फियोना जब मार्गरेट को डांस करना सिखा रही होती है तभी पीटर बीच में आके फियोना के साथ एक बहुत ही रोमांटिक डांस करता है। फिर सारा प्लान रेडी करके ये सब निकलने ही वाले होते हैं कि पीटर फियोना को अकेला पाके इस मिशन के बाद अपने साथ डेट पे चलने को कहता है, जिस पर फियोना मना कर देती है। तभी पीटर डिसहार्ट हुए अपनी चुप तोड़ देता है और फियोना से कहता है कि वो सारी जिंदगी ऐसे लोगों को खुद से दूर नहीं कर सकती। वो जानता है कि फियोना उसे हंटर के लिए नहीं छोड़ के गई थी, बल्कि इसलिए छोड़ के गई थी क्योंकि वो पीटर से प्यार करने लगी थी और डरती थी कि कहीं वो हर्ट ना हो जाए। पर बचपन में जो भी हुआ वो हमेशा नहीं होगा, इसलिए उसे लोगों को उससे दूर करने की जरूरत नहीं है। ये बातें फियोना के दिल को तो लगती हैं, पर वो पीटर को खुद से दूर रहने का बोल देती है, जिस पर पीटर भी सीरियस हो जाता है। इन सब के निकलते ही जिस कम्युनिटी होम में फियोना थी वहाँ से कॉल आ जाती है। नन स्टेसी को बताती है कि उन्हें फौरन फियोना को वापस भेजना होगा क्योंकि चेकिंग कमेटी आज सात बजे आ रही है और अगर फियोना यहाँ ना हुई तो मसला हो जाएगा। अब फियोना तो जा नहीं सकती थी, इसलिए स्टेसी इसकी जगह लेके जाने का फैसला करती है। वहाँ मार्गरेट फियोना बनी पार्टी में पहुँच जाती है। वो हर मुमकिन कोशिश कर रही होती है कि वो कैरेक्टर में ही रहे। दूसरी तरफ पीटर, फियोना और रेजी स्टार लेने के लिए दूसरे रास्ते से घर में घुसने लगे होते हैं। स्टेसी फियोना की लुक लेके एडवर्ड के साथ कम्युनिटी होम के लिए निकल जाती है। पीटर का अंदाजा सही होता है और उन्हें स्टार उसी गैलरी में मिलता है, जिस पर रेजी कैमरास को हैंग कर देती है, जबकि पीटर और फियोना स्टार लेने चले जाते हैं। पर पीटर के हिसाब से जहाँ की होनी चाहिए थी वहाँ नहीं थी। फिर एकदम उन्हें वहाँ हंटर के आने की आवाज आती है, जिस पर दोनों टेबल के नीचे छुप जाते हैं और वहीं उन्हें की भी मिल जाती है। एडवर्ड और स्टेसी मिल के फियोना की सजा खत्म करवाने की कोशिश करने लगते हैं। वहाँ पीटर को कोड नहीं मिल रहा होता। ये देखते हुए फियोना अपनी बर्थडे नंबर कोड के तौर पे लगाती है, जिस पर गेट खुल जाता है और पीटर एक बार फिर जेलस हो जाता है कि इतने साल बाद भी हंटर ने फियोना की बर्थडे को कोड रखा है। हंटर फियोना के साथ फुल फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा होता है, पर अब जबकि वो फियोना नहीं बल्कि मार्गरेट है, वो उसे डिस्ट्रैक्ट करने में हर तरह कामयाब हो रही थी। सीन्स वापस फियोना और पीटर पे शिफ्ट होते हैं, जो बहुत ही आसानी से रेस से बचती दूसरी तरफ पहुंच जाते हैं। एडवर्ड और स्टेसी फियोना को फ्री करवा लेते हैं। यहाँ फियोना और पीटर स्टार लेने में तो कामयाब हो जाते हैं, पर अलार्म बज जाता है, जिसकी वजह से हंटर को भी पता चल जाता है। मार्गरेट उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है, यहाँ तक कि किस तक कर देती है, पर हंटर नहीं रुकता। मसला बढ़ते देख के पीटर फियोना को स्टार लेके जाने को कहता है। खुद यहाँ गार्ड्स को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए रुक जाता है। मार्गरेट मौका दे के सेफली पार्टी से निकल जाती है। फियोना को उसके फ्रेंड्स वहाँ से लिए गार्ड से बचते भाग जाते हैं। हंटर को वहाँ कोई प्रूफ नहीं मिलता, बस पीटर अपना कार्ड छोड़ जाता है, जो देख के उससे गुस्सा तो बहुत आता है, पर वो कुछ कर नहीं सकता था क्योंकि उसने तो खुद ही चोरी की थी, तो वो किसी पे इल्जाम कैसे लगा सकता था। सब वापस पैलेस पहुंचते हैं तो उन्हें खुशी मनाने का टाइम भी नहीं मिलता। वो देखते हैं कि उस बैग में स्टार की जगह बॉल है और पीटर उन्हें धोखा दे के भाग गया है। उतनी देर में केविन भी ओलिविया को लिए वहाँ पहुँच जाता है, जो अपने सामने तीन तीन फियोना देख के परेशान हो जाता है। फिर मार्गरेट एक रोमांटिक किस देते हुए उसे अपनी आइडेंटिटी का एहसास दिलाती है। फियोना को पीटर का मैसेज आता है जो उसे उनके स्कूल मिलने बुलाता है। फियोना के वहाँ जाने पर पीटर उसे उसकी मॉम से मिलने को कहता है, जो लॉबी में उसका वेट कर रही थी। फियोना के पीटर के साथ रूड होने पर वो स्टार दिए सब रिश्ते खत्म करके चला जाता है। फियोना बहुत डिसहार्ट हो जाती है, पर फिर भी हिम्मत करती अपनी मॉम से मिलने जाती है। दोनों के बीच एक लंबी इमोशनल लड़ाई होती है, जिसके बाद फाइनली फियोना मेल्ट होके अपनी मॉम को माफ करती हग कर लेती है। वो दोनों बिल्कुल टाइम पे स्टेसी और मार्गरेट की इज्जत रखते स्टार लिए वापस पैलेस पहुंच जाते हैं। सब फियोना को उसकी पास की गलतियों पे माफ करते क्रिसमस उनके साथ मनाने को कहते हैं, जिस पर वो मान जाती है। फिर एक ग्रैंड क्रिसमस पार्टी होती है, बिल्कुल वैसी जैसी स्टेसी और मार्गरेट चाहते थे। सब पार्टी में अपनी अपनी फैमिली या बेटर हाफ के साथ एंजॉय कर रहे होते हैं, पर फियोना खुद को बहुत अकेला फील करती है। तभी उसे पीटर की आवाज आती है, जो वहाँ एक बार फिर सब साइड पे रखते अपने रिश्ते को बचाने पहुंच जाता है। अब जबकि मूवी का एंड है तो पीटर नहीं बल्कि फियोना माफी मांगते अपने प्यार का इजहार करती है, जिसके बाद दोनों एक ब्यूटीफुल सी किस शेयर करते हैं और इसी के साथ मूवी की हैप्पी ending हो जाती है। Thank you for watching.